स्टूडियोम्सटान, नमस्कार, मी मदूरा हित गूज, यामचा कारिक्रमाइट अपले स्वागत, या कारिक्रमाए अपन वीविदर विकारान वे चरुचा करूं, तद्यन करूं आपणो पढ़ा कॉर पधातिन विशीद चरुचा करता सो, आझाज अपने जी आरदी आणी स्टुडियों मथे स्वागत करते नमस्कार दोक्टर दोक्टर जोशी यहना कोईमतर चा प्रोफेसर सी पलानी वेलू यहांचा मार्कदर्शना खली लेपरोस्कोपी सर्जरी मथे प्रशिक्षान पूरण के लिया बद्दल डिपलोमा इन अडवांस लेपरोस्कोपी सर्जरी ने सनमानित करना तले दोनजार रक्रा मधे तणी बेलजय मधे मिनिमल इन्वेजीव बरियाट्रिक सर्जरी आणी कोलोगेक्टर कैंसर सर्जरी चा शिक्षण गेतलो अनै अतना बरेंद डक्टरां नी हजारो शस्तर करिया के लेलिया हित आने गुंता गुंती चा शस्त्र क्रिया तैनी इस भी देखेल केला है चला तरह आज पड़ गैस्ट्रोसोफेजल रिफ्लक्स डिसीज आणी हाइटस हर्णिया बदल जानूं गिया डॉक्टरान कडूं लगे चास डॉक्टर पुन्हा एकदा स्वागत है डॉक्टर बराज आसो तो की जलजल होना मलमल होना कि मां कुठे तरी चाती तरास होतासो कि मां घशाला कुठे तरी कोरण पडलाहर कवाटता है यह सक बरेस गोष्टी अपड़ यहां डे टुडे लाइफ मदे पहातासो मात्र जी गर्ड मंझे जी अर्ड आणी इहां सग्ड़ा गोष्टी है चाहां मदे काई निमका फ़रक आहे सब्सक्राइब काई निमका फ़रक आणी थोड़ा घशाशी एन वरवर चाती मदे जवजवड होना हाट बर्न दुखना यह सगयान आपले सगयान होतास तक अधिकाली वन्स इन वाइल होता त्याला असे रिफ्लक्स मंटात पर्न यहां कम्प्लेंट सस्टेंड फ्रिक्वेंटली वाहला जमाल आखतात मझे इन पर्टिक्यलर से अठोड़े अमदे दोंदा कि मां दोना पेक्षा जासते वेला आणी असा सस्टेंड बेसिस वर एक जवजवड अपले अला त्रास देतो अपला क्वालिटी ओफ लाइफ सफर होता त्याचा मादे आणी हाँ डेवलप जाला अंखीन एग्रेवेट होत गेला आणी त्याची ट्रीटमेंट योग्ये नाई जाली तर त्याची अंखीन सीरियस रिपरकॉशन्स पोड़े अपले अला सोसा है पर बर्याजास हो तो कि घरगुती उपाय करना कि महां कुठधरी हां गोष्टिंद कड़े हां ठीके नॉर्मल जर्जात होता है ठीके असरीटी वाडली असे यहां कड़े अपन थोड़ा सा दुर्लक्ष करतो आणी अनंतर तैचा पुढ़े जाओं खुब मोठा प्रमन अनेक कारणा है खान्या पिना चे इंडलजंसेस वियसन आलकोहॉल स्मोकिंग इर्रेगुलर डायेट ताइमिंग जंक फूड अती जासते जमा होता है बैलन्स डिस्टब होता है अती जासते असीड फोर्मेशन नंतर थोड़ा थोड़ा असीड पुढ़े जासते है अधिया फाइब्रोसिस मुले स्टमक वर पुलप वायल लागतो चेस्ट कड़े तो गर्ड खूप जासते काला साथी निगलेक्ट जाला तर अपला जे जठर है जठराचा स्टमक चा वर्चा पोर्षन आहे तो हलग हलु चेस्ट मधे पुलप वायल लागतो अगतो त्या अधिया मुले डायफ्राम यहा स्नायू मधे जो जे चिद्र अस्ट जातना अननली का इसोफेगा सेंटर करते अब्डोमिन मधे पोटा मधे ते चिद्र डायलेट वायल लगता है तो गर्ड कंवर्ड कंवर्स इंटो और रादर कॉजेज हायतस हरनिया तो पुडश रिपर अनने अनने गर्ड वरती नेमके काय उपचार कराया थे तो कशा पद्धती निदान कराया थे या वद तो तुम चाहण गेचे मतरा गर्ड होने ची नेमकी काय प्रामुख्या न कानन अधिसाथ अधिस्कली डायाट आज काल चाहिए अधिकल चाहिज लाइफस्टाइल्स अति जासते stress-filled लाइफस्टाइल्स डायाटे चाहिए अति जासते इंडलिजंसेज खूब जासते थिखत, तेलकट, तुपकट खाने अति जासते बाहर चाहना व्यासन अंकंट्रोल्ड अल्कॉ अधता दुम्हें मनाला तसकी अवेडी जेवन असेल कि वा सतत बाहर चाहन धूम्रपांथ कि वा स्या अलकोहोल चा प्रमान है सगया गोष्टी है सगयाला कारणी भूत आहत मात्र यहां सगया चानंतर जेवां गर्ड हो तो तेचा नहीं आपन तेचा कड़े दूर लगशे हाइटस हर्णिया उद्भवनें चांसे साथ हाइटस हर्णिया आणि गर्ड मदला नेमका काई फ़र हो कि मा तो तेमा ती स्टेज असते जहां अपले अला एसिड रिफ्लक्स हा थोड़े मदे दोना पेक्षा जासते बड़ा होतास तो आणि तो सस्टेंड कंटिन्यूसली एक तीन महेंना साथी सालू रहाइला हसतो त्याला घठ मनतातों घठ मनताता त्यांचा पुड़्शा स्टेजता हाही तो सर्णिया जैंगां गहां टिनेशली ळां रहाइला थे फोड़ुलक्स्रील्ड जाला तैंटिन्यूसली प्लिभद स्टैंगलशली रहाला त्यामिक अन्खिन जासता सिम्टोमेटिक पेशन्ट होतो, एसीड फार खूब जासता असीड चा मारा जालया नी, तर्मिनल वर्चा अनली के मधे, इसोफेगस मधे, आतल्या बाजूला असे काई चेंजेज होता, सेलिलर चेंजेज, जैचा मुले एक कंडिशन होते, निर्मान होते का लोकान मदे जाला मन्टा बैरेट सिसोफेगस, बैरेट सिसोफेगस है, प्रीकैंसरस कंडिशन है, विच मीन्स की अती निगलेक्ट जाली, तर काही लोकान मदे, एक माइनॉरिटी पॉपिलेशन मदे, गर्ड चालूरायला, तर अट लेटर स्टेज, इट कैन कल्मिनेट इ सप्राइब हैं निगान सिसोफेगस, अरह बनके अतावान भेचरा, टर अक जड़ा दच में, फॉपिलेशन में, या dauरह तैया अट जी, अप्ॉपिलेशन नर्मल लोकेशन तो थोफ़ेशन है, चालू दूसरेया कुटलेया तरी कैवेटी और स्पेस में जातो। कॉमन गोष्टियास था एक्स्टरनल हर्नियाज। पर हायतस हर्नियाज प्रकार है। आणि तैचा मदे स्टमक जठर हे जे अब्डोमेन मदे असालब है पूरुन पने। तैचा जो वर्चा भाग है तो खेचला जातो वर्चेस्ट मदे चाती मदे तैला हायतस हर्नियाज। तैचा नी गर्ड अंखिन वाड़तो। करने एसिट प्रोडक्शन होना रहे ता स्टमक मदे अंखिन वर्वर जायला लगतो। आननि अंखिन प्रोग्रेसिवली जासता जासता पूलप हो उना तो आनकिन त्राज देला लगतो। अध्यास यह दिया वाड़ेश कहें निवर्चा वह देशा माता से शुर्ण कलूजना है努र दुम्यंसे अधुज़ एकसी प्राप्र ट्राइटमेंट नाई जर्जा है तर अल्टिमेटली तो हायट सर्णिया होतोच तो त्याचा कंक्लूजन आए अधा पन गर्ड अणी हायट सर्णिया बदल बोलतो यह दोग्हान मतला नेमका जब फरक कराईचा सहला तर काई फरक आहे अची काई लक्षण वेगले-वेगले दिस्तात काई दोग्हान ची है कोणा-कोणाला खोकलास तो कोणा-कोणाला वाटर ब्रश कीमा रिगर्जीटेशन होता प्रत्यक मीलन अंतर वरवर एता गशाशी हैता यह जची इंटेंसिटी फ्रिक्वेंसी ही हायट सर्णिया जाले नंदर आणखिन वायला लागते बेसिकली प्रोडक्टिविटी वाल यहाँ निदानमा कसा कराईचा तो यहाँ जानी बेसिक इंवेस्टीकेशन जायए प्राइमरीली सिंटम्स जे मां पेशेंट लाइशन लोकानी केल थोड़ासा आंठीन कंट्रोल थोड़ासा डिसिप्लिन आला व्यसन जरास्तील अती जासत चाहां कॉफी पीनारे लोका त सगयान मदे लिमिटेशन जराला और सिंटम कंट्रोल रहेला तर फार जासते आंखिन पुड़ पावल कि मा आती आंखिन काई फैंसी इंवेस्टीकेशन तपास कराईची गरज नहीं पर्सिस्टंट रहेले तर मग त्याचा नंतर गैस्ट्रोस्कोपी एंडोस्कोपी जास अर्था तो यह सर्जिकल ट्रीटमेंट बदल अपन बोलुयात्स मात्रव जेमां हाइटा सर्निया कि मां गर्ड जाला है तो निदान जाला नंतर खादा रुगुण तुम चकड़े आला तो ते अच्छा वर्ती आपन डायरेक्ट सा श्यस्त्रक्रिया करू चकणाना नहीं प्रत्यक गोष्ट हैंड जाला पाईजे आउश्द आपन गेतों पंड थोड़ा सा डायरेक्टरी डिसिप्लीन लाइफस्टाइल मदे डिसिप्लीन हान जरा थोड़ा सा कठीन जाता अनिकलो कानना या सगला गोष्टी एकतर जाला अपरोप्रेट स्टेज ला डाइग्नो यहां गोष्टी न से पुढ़े होना रे सीरियस रिपरकॉशन्स याची लक्षा ठेवता त्याची सर्जरी के लिए तर त्यासा जासता फाइदा हो तो पंड सर्जरी लागना रे सर्जिकल कैंडिडेट से कमी असता त्या डोक्तर तुम्हीं मनाला तस की बर्याज़ा काह ना पेटी यहांदान कनी था ले पिक लाताई बिल कुल नई से त्याला तैस्यान से त्यारे में तुम्हा dice च्ईली तो झाल नी रूटीन कथी लिए प्रोटोन पंप इनिबिटर्स मन्तो ओमेप्राजॉल, पैंटोसीड, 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 रैबिप्राजॉल, इतके सागली मेडिकेशन साते, इतके सूपरीचिता है लोकानना, अधिशे इंस्टेंटेनियसली ग्रैटिफाइंग आशी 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 गोल्यां घहता, आपन तीह आधिन होतो है, बड़ो बड़े आख दोड़तोवां जाए लागतों, अरि यह अक्या आशी आशी आउतेरी अश इचाए, कारण है, की कैल्सियम और प्रोटीन्स हैं आपने आहरतना जाता है, क्याल्σιम अपले हडान चाहा अगी नायूं चाहेल साथी अधिश्य महत्वाचा स्था अगड़ी आपने नखे शिकाने ते अपले स्ट्रक्चर प्रोटीन अपने बाड़ी अधि चाहा है अगड़ी मेंटेननेंच साथी प्रोटीन्स लागता है प्रण अहरा मदे जा फाम अब्जियं केस्ли अब्जिया शेराथकरण एल चाहिए प्कोम हैं अब्जिया उठिमकतर बोड़ी के दिफ ही दो freestyle यंटिय जरी-देटे-ग नोग बहुतिथा आइसूंटर पषेचरिंग् नया गेम्तिकर राप लिल और पयुग encouraged . एक slow damage चालू अस तो बैग्राउंड माद है obviously त्या आउश्यदान चान उस ता फाइदास अपलाला संभव तो पन long term त्याचे लॉसस खूप आए अच्या मुझे overall young fit लोका ना अती जासते regular basis वर day to day basis वर जार आउश्यदागे ची गरज पड़त असेल तर देशूट go for a diagnosis आणि हाइटस हरनिया असेल, chronic GERD असेल तर यहां medications regular basis वर dependent basis वर न घेन हे जासता चान लाए तुम्ही हाइटस हरनिया वद्दल अत्ता बुल ला ते मां हाइटस हरनिया जेवा होतो ते मां साधरान पड़े एक थोड़ा सा फूगवटा त्या भागा चा तैयार होतो अर्था थे हाप मुए गर्ड ला जासत प्रमाला त्रास होतो है अश्यावेश हाइटस हरनिया वरती अपन आउशद उप्चार करूं चालतात का का अपने ला ओप्रेशन करावस लागत करनकी जाडी बस होना से करनकी तो कुछ ते दी दाबला तो फुगवटा कमी करना करनकी अपने ला एक लक्षा ताल कि अपना कुछला तरी हाँ अपना स्टो बागताता सुधा सर्जरी करा आला इस पजा आजना नाही है मेडिकेशन ही चांगली अवेलेबल आतो अश्या अच्वड ये अचा बरवर बसिकली गनी मी कावा खेलावा बडूर बसिस्वर ते लचा आधीन होन डे टोड़ी बसिसवर ते डिपेंडन होन त त्याला स्टॉप स्टार्ट वे मधे प्रोटोन पंप इनिबिटस चा योग्य वापर करा हुआ जयने करून सिम्टम कंट्रोल पन रहा है लाइल अपली क्वालिटी ओफ लाइफ पन मेंटेंड रहा है लाइल अनि कदा चित सरजरी सुधा आप लेला अवोईड करता है अश्वाइस अपला पोट फुग लाहर चा इवाटला अपन सम्झाए चा के छाओ हारन्या माइचा हाँ एक स्टरनल हर नया मधे पोट फूगत है यह इंटरनल हरनिया है यह जट्णाषर के छाड़न चाला है त्याचा नहीं न छाती फूगते न पोट फूगते। त्याच मुले बाहरून आपले लग्षा तेना चाही मार्गस नहीं है। बेसिकली सिम्टम स्ते चाहे, फक्त इंटेंसिटी, सिवियरिटी, फ्रिक्वेंसी ही वाड़ते। अनि मग एंडोस्कोपी मदे अपला कडू नहीं है कि अपला है अनि तो किती मोठा है, किती त्राजदायक है। अता यहां सगला गुष्टीन से एज कोर्रिलेशन करना आती शे महत्वत चाहे। कोणी सत्तर ही मदे एंडशी चा एज मदे जर डाइग्नोस घाला है तो त्यानना अगदी एग्रेसिवली सर्जिकल ओप्शन देऊन काही अर्थ नहीं। पड़ यंगर लोकानना जैनना रेगूलर बेसिस वर ही आउश्वत घ्यावी लागता है। देट देट लाइफ सस्टेंद करना जाठी त्याननी हायत सर्णी जाज जरूर ही आउश्वत अवएड करना जाठी च्रॉनिकली डिपेंड़न्ट होना अवएड करना जाठी सर्जरी जरूर करून गया वी। पड़ मा यह सर्जरी नंतर ती व्यक्ती क्वालिटी ओफ लाइफ जगू शकते। एपसेलोटली एवन आउश्वत लागू शकतात अदे मदे पंड रेगूलर बेसिस वर डेट्टुडे बेसिस वर लागनार जे डिपेंड़न्स जो निर्मान होतो हाक बर्याच अउश्वी कमी होतो वर लागनार जेश्वी कमी होतो है। तो बेसिकली शस्त्रक्रिया मदे काय किलाज आता कि स्टमख जठरा सा जो भाग वर्च आला है चेस्ट मदे तेला आपने आला चेस्ट मदना चेस्ट मदना तेला परत अब्डोमिन मदे पोटा मदे घूनियाचा है जीते तो दुसरी गोष्ट मनझे डाफ्राम कि आहा जो रेस्परेट्रिस नायु और मदना तो पुल अचं़ आनि मोठा जाला है तो पूल जाला मूले तो डाफ्राम मदले जे ओपनिंग आहे ते ओपनिंग जालेगा है तेला काई स्टीचेस गीमन त्याला अपनिला थोड़ा प्रेशर थोड़ा सा हाई प्रेशर जोन बनो तो जने करूं त्या असीड ला वर शिर्ण इसोफेगस मदे जाना है अउगड़ून बस तो यहां तीन कॉंपोनेंट्स थेचा है स्टमक परद मागे आड़न डायाफ्राम सा अती जासता लाग जलेल ओपनिंग थोड़ा सांख टाके युण टाइटन करना आणि त्या इसोफिकस चाहोती भावती स्टमक चा वर्चा फंडस विल्खा 360 डिगरी तला रैप करना आणि ताके युण फिक्स करना यहां तीन गोश्टी त्या सरजरी में आसता है बरबर डॉक्टर अत्ता तुम्ही यहां फार महत्वाद से सरजरी होते ही सांगितलों आत्ता प्रेंता तुम्ही हाजारों सरजरी के लेले आहेत आश्टी कई गुंता गुंती ची सरजरी तुम्ही चाहा कड़े आली एका किती अगदी तुम्ही पहस पने एशस्पी करून दाखो लिए ट्रता प्राइसरी तुम्ही पहस पहस पर संगादि खातव मेंटा प्रत्त करियी होते है स्कत्रा ही ऊच्पार जैसे प्रतों दे। त्याला परत त्याचा और टाके घ्यावी लागिता है अशा आनेक इजी टू कॉंप्लिकेटेटेड हासागा रेंज आये सरजरीज़ा, यहाँ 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 जालाया नंतर ती ब्यक्ती सर्वसामानन प्रमाने रहू शकते हैं? कॉलिटी ओफ लाइफ मदे खूब फरक पड़तो, आउशदान सा डिपेंड़न्स बंद होतो, एंटी ऐसीरीटी आउशदा कंटिन्यूस घेन बंद होतो, एसीड सप्रेशन चोविस तास बारा महने अठरा काल बंद होतो, त्याचा मुले जवडिया मिनिमम् असीड चा आप आणि इसोफेजल कैंसर यह चा बदल आपन परद परद बोलतो है, अल्दो लखीली आपन भारत हाका जगा चा नकाशावर एक होट स्पोट नहीं है, इसोफेजल कैंसर चा आपल्या देशा मदे प्रादुर्भाव कुप कमी है, पन जैनना गर्ड है, जैनना हायटस हरनिय आपना हाँ इसोफेजल कैंसर होना, पाच टक के 5% रेट आए, नॉर्मली भारता मदे इसोफेजल कैंसर चा रेट 0.0065 परसेंट आए, पन जैनना गर्ड आणि तुम्ही विचार करा कि बाई वाट परसेंटेज तो रेट आणि ती रिस्क वाडते, सो इन जनरल आपन गर् सिरियस रिपरकॉशन्स, पॉसिबल इसोफेजल टर्मिनल कैंसर या सगला गोष्टी अवाइड होता है, आज अपना अखरते हीरा नंदानी हॉस्पिटल में वेगवी गया है प्रकारचा शस्त्रक्रिया करतो है, मातरा केवल शस्त्रक्रिया करताना, आज आज आडवांस अपना शस्त्रक्रिया देखिल उपलबदा है, यहां में लैप्रोस्कोपी महत्वाद सा रोला है, लैप्रोस्कोपी सर्जरी के लिए ताथ कि फाइदा रुगणाला हूँ शकतो है, आज ती कितपत यशस भी हूँ शकते है, लैप्रोस्कोपी साथी एक कस्टम मेड अपना शर्णिया साथी, यहां एक मूठा वर्टिकल इंसिजन कट घ्यावा लागाईचा, यहां दोनी चेस्ट मदे दोनी बाजुला एक्स्टेंडिंग, रूफटॉप इंसिजन आमी मंटो, तसा घून मसल्स कट करून अपलियाला सर्जरी कराया लागाईची, अथा लै जा जा गोष्टी बारीक सारीक जा माइन्यूट गोष्टी है, त्या मैगनिफिकेशन मुले और अउगण स्पेस मदे इजीली एक्सेस मिलना मुले, लैप्रोस्कोपी से इंस्ट्रूमेंट्स लॉंग असता, लाम बलच असता, त्या मुले एक्सेस इजी मिलते, यह सगया अर्था तो ज्यास सगया, वर्थी खुब चांगलया खरतर उत्तम असे उप्चा रही उपलब दाहेत मातरों हें हूच ने, गर्ड कीमा हाइटस हर निया, त्या नेमका जीवन शेली मदे खाना पीने व्यतिरिकता काई बदल के लिए, अगदी थोड़ क्या साना? खाना पीना हे सगत महत वाचा है, लोकानी एंजॉय कर रहा हूँ, इंडल्ज कर रहा हूँ, पन प्रत्यकानी आप अपली लक्षमन रेखा आखावी, अपले आउटी बहुता है, तरी देखिल हे आजार संभवता है, लट्था पना मदे जासता संभवता है, आणी एक खान अपले आप लाइव खराब हुण है, इतका अपले ला रिफ्लक्स कि माया अचिटी होते है, जहां आपनी आपली स्वताची आखली लक्षमन रेखा खार करतो है, आपनी एंट्रोस्पेक्ट करावो, आपनी अपनी अपनी इस थरवा हो है, कि कि या आपले आज आज आटी पहिना वाइन ची जात्या वर्चियों महंजे